हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे थे mor daanav ka ant का दूसरा भाग। पहले भाग में हमने यहाँ तक की कहानी कंप्लीट कर चुके हैं दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। अभी चंद्रिका कुछ बोल पाती कि तभी नागराज विषधर की आवाज़ ने सबको चौंका दिया। कौन हो तुम? तुम नागलोक में एक क्षण भी नहीं रह सकते। तुम्हें अभी लौट जाना होगा, नहीं तो हम तुम्हें अपने विष से मार देंगे। मैं पृथ्वी लोक का वासी राजकुमार अभिजीत हूँ। ओह, तो तुम हो राजकुमार अभिजीत, तुमने ही चंद्रिका को अपने महल में बंदी बना रखा था। हाँ, मैं चंद्रिका से प्रेम करता हूँ, मैं चंद्रिका से विवाह करना चाहता हूँ। नहीं, तुम मानव हो और मानव से किसी नाग कन्या का विवाह नहीं हो सकता। चंद्रिका से विवाह करने के लिए तुम्हें नाग योनि में आना पड़ेगा। लेकिन मैं मैं नाग योनि में कैसे आ सकता हूँ? यह तो असंभव है। यह असंभव है तो तुरंत यहाँ से चले जाओ, तुम एक क्षण भी नागलोक में नहीं रह सकते। लेकिन अभी अभिजीत कुछ बोल पाता कि नागराज ने जोर से फू फुसकर फुसकर मारी, फुस फुस ओ, और अभिजीत उड़ता चला गया। ओ, कुछ देर के बाद अभिजीत घने जंगलों में जाकर गिरा। ओह, मैं फिर पृथ्वी पर आ गया। आश्चर्य की बात है कि मैं इतनी ऊंचाई से गिरा और मेरे चोट भी नहीं लगी। अब मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? अपने देश में लौट नहीं सकता, इसीलिए किसी दूसरे देश में चलना चाहिए। और यह सोचकर अभिजीत वहां से उठकर चल दिया। घने जंगलों में अभिजीत चलता रहा, चलता रहा, लेकिन उस जंगल का कोई अंत नहीं हुआ। अरे, यह जंगल तो समाप्त ही नहीं हो रहा है। भगवान, पता नहीं अभी कितने दिनों तक चलना पड़ेगा। कई दिनों की लंबी यात्रा के बाद वहां महर्षि कपिल के आश्रम के पास पहुंचा। वहां किसी महर्षि की कुटिया जान पड़ती है। अग्निकुंड से धुआं भी निकल रहा है। धीरे धीरे चलता हुआ किसी तरह वह महर्षि कपिल के आश्रम पर पहुंच गया। महर्षि प्रणाम, मेरी सहायता करो महर्षि, मैं बहुत दुखी इंसान हूँ। और फिर महर्षि कपिल के पूछने पर उसने सारी कहानी सुना दी। नागराज ने तुमसे ठीक ही कहा है, तुम नाग योनि में परिवर्तित नहीं हो सकते। लेकिन मैं क्या करूं, मैं चंद्रिका को प्यार करता हूं, उसके कारण मेरा राज्य मुझसे छिन गया। अब मैं जीवित कैसे रहूंगा? कुछ फिर कुछ देर सोचकर महर्षि कपिल ने कहा, बस मैं तुम्हें नाग योनि में तो परिवर्तित नहीं कर सकता, लेकिन नागों के कुलगुरु का पता बता सकता हूँ, वही तुम्हारी सहायता कर सकते हैं। आप मुझे नागों के कुलगुरु का पता ही बता दें, मैं उनके पास जाकर याचना करूँगा। उत्तर दिशा के एक सहस्त्र योजन दूरी पर नाग केसर पर्वत है।
पर्वत की एक कंदरा में नागों के कुलगुरु नागाजली नागांजलि रहते हैं। महर्षि का प्रणाम कर अभिजीत नागों के कुलगुरु से मिलने चल दिए। अनेक जंगल, नदियाँ और पर्वत लांघता हुआ एक दिन अभिजीत नागकेशर पर्वत पर पहुँचा ही गया। वहीं अभी वह कुलगुरु के समीप पहुँचे ही था कि यह मनुष्य मेरे पास क्यों आ रहा है, मैं अपने नागों को भेजकर इसका पता लगाता हूँ। अभिजीत कुछ कदम चला ही था कि भयंकर नागों ने उसका रास्ता रोक लिया। हे नाग, मेरा रास्ता मत रोको, मुझे तुम्हारे ही कुलगुरु के पास जाना है। नागों के कुलगुरु नाग नागांजलि ने अपनी अलौकिक शक्ति से अभिजीत की बात सुन ली थी और तभी उन्होंने नागों के लौट आने का संदेश दिया। ओह, लगता है कुलगुरु ने मेरी प्रार्थना स्वीकार कर ली है, तभी नाग मेरे सामने से हट गए हैं। कुछ ही देर में कुलगुरु के पास पहुंचकर अभिजीत ने प्रणाम किया। कौन हो तुम? इतनी कठिन यात्रा करके तुम मेरे पास क्यों आए हो? कुलगुरु, मैं नागलोक की राजकुमारी चंद्रिका से प्यार करता हूँ, उसे विवाह करना चाहता हूँ, लेकिन नागराज विषधर ने कहा है कि मेरे नाग योनि में परिवर्तित के बाद ही यह संभव होगा। मैं आपकी शरण में आया हूँ, आप मेरी सहायता कर सकते हैं। इसकी बात सुनकर कुलगुरु ने कहा, तुम नाग योनि में आना चाहते हो मानो? पहले मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। कुलगुरु अपने साथ अभिजीत को अपनी कंदराओं के पीछे ले गए। वह ऊँचा श्वेत पर्वत देख रहे हो? वहाँ पर पर्वत नहीं, नागों की अस्थियों का ढेर है। नागों की अस्थियों का ढेर? मैं समझा नहीं कुलगुरु। यहाँ पर एक mor daanav प्रतिदिन आकर एक नाग को खाता है, उसके लिए प्रतिदिन एक नाग को यहाँ भेजा जाता है। यदि तुम उस mor daanav से नागों को मुक्ति करा दो तो तुम्हें नाग योनि मिल सकती है। लेकिन मैं उस mor daanav को कैसे मार सकूँगा? उस mor daanav को कोई मनुष्य ही मार सकता है। तुम यह यह रेवतमणि ले ले जाओ, इसकी सहायता से तुम mor daanav को मारने में सफल होगे। कुलगुरु नागांजलि से रेवतमणि लेकर अभिजीत श्वेत पर्वत की ओर चल दिया। लंबी यात्रा करके अभिजीत उन अस्थियों के ढेर के पास पहुँचा ही था कि अरे, यह सब क्यों रो रहे हैं? भू भू, तुम लोग क्यों रो रहे हो? हे मनुष्य, तुम हमारे दुखों को नहीं समझ सकते। हम बहुत मुसीबत में फंस गए फंसे हुए हैं। तुम अपना दुख मुझे बताओ, मैं अवश्य तुम्हारी सहायता करूँगा। हे मनुष्य, प्रतिदिन एक mor daanav यहाँ आकर एक नाग को खा जाता है। आज मेरे पति को उस mor daanav का भोजन बनना है।
हम सब इसीलिए रो रहे हैं। ओह, यह बात है तो अब तुम्हें दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं। तुम अपने पति को लेकर अपने घर लौट जाओ। आज मैं उस mor daanav का भोजन बनूँगा। नहीं नहीं मनुष्य, तुम हमारे लिए अपने प्राण का बलिदान क्यों करते हो? मैं नागों में उस mor daanav को मारकर तुम सब नागों को उससे मुक्त कराने के लिए आया हूँ। तुम जल्दी से लौट जाओ। हमें संदेह है मनुष्य, अगर आपने उस mor daanav को नहीं मारा तो वह क्रोधित होकर नागलोक पर आक्रमण करके सैकड़ों नागों को मार डालेगा। नागराज फिर हमारे पूरे परिवार को मृत्यु दंड दे देंगे। नहीं नागपुरुष, ऐसा कभी नहीं होगा। तुम निर्भय होकर अपने घर जा सकते हो। यदि मैं उस mor daanav को नहीं मार सका तो स्वयं उसका भोजन बन जाऊँगा। अभिजीत उस पत्थर पर बैठ गया और वह नागपुरुष अपने पिता, पत्नी और बेटे के साथ लौट गया। अभिजीत को वहां बैठे हुए कुछ ही देर हुई थी कि तभी उसे तीव्र स्वर सुनाई दिया और आकाश में आंधी सी उठती दिखाई दी। पीहू पीहू। पलक झपकते ही mor daanav अभिजीत के सामने आकर खड़ा हो गया। तुम कौन हो? मेरा भोजन नाग कहाँ है? मुझे बहुत जोर की भूख लगी है। उस नाग को मैंने भगा दिया। mor daanav, आज तुम मेरा भोजन कर सकते हो, लेकिन पहले मुझे युद्ध करना होगा, मुझसे युद्ध करना होगा। ओह, तो तुमने मेरे शिकार को भगा दिया, फिर तो मैं तुम्हें अवश्य खाऊंगा। अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। आ हा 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 हा। अगले क्षण बहुत विकराल रूप में mor daanav अभिजीत की ओर झपटा। ओह! फिर एक बार mor daanav ने बहुत तेजी से अभिजीत पर झपटकर उसे पंजों में जकड़ लेना चाहा। अभिजीत ने अभी एक पेड़ का सहारा लिया था कि अगले ही क्षण mor daanav उस पेड़ की ही अपने पंजों में जकड़ कर उड़ने लगा। पीहू पीहू। ओह, पता नहीं यह mor daanav मुझे कहाँ ले जाएगा। mor daanav उस पेड़ को लेकर अस्थियों के ढेर पर उतरा। उस पेड़ को नीचे गिराकर उसने अभिजीत की ओर अपनी चोंच बढ़ाई। ओह, अब मैं क्या करूं? यह तो मुझे चोंच में पकड़ते ही निगल जाएगा। लेकिन अभी mor daanav अभिजीत को अपनी चोंच में जकड़ता कि तभी उसे कुलगुरु की दी हुई रेवत मणि का ध्यान आया। तुम यह रेवत मणि ले जाओ, इसकी सहायता से तुम mor daanav को मार सकते हो। अरे, मेरे पास कुलगुरु की दी हुई रेवत मणि है, मुझे उसका उपयोग करना चाहिए। अगले क्षण रेवत मणि अभिजीत के हाथ में थी। अभी mor daanav की चोंच उसके पास तक पहुंचा ही थी कि उसने अपने हाथ ऊपर उठाए। अरे, इसके हाथ में कैसी मणि है? इसकी चमक से मेरी आंखें बंद हुई जा रही है। ओह!
और जैसे ही रेवत मणि की चमक से मोर mor daanav की आँखें बंद हुई, अभिजीत ने उस पर आक्रमण कर दिया। खचाक! ओह! अभी वह mor daanav को मारने का कोई उपाय सोचता कि mor daanav ने उसे हाथ में उठा लिया। अब मैं तुझे जीवित नहीं छोड़ूँगा। पहले तूने मेरा भोजन नाग को भगाया, फिर मुझे अंधा किया। अब मुझे मेरा भोजन बनने से कोई नहीं रोक सकता। ओह, मुझे इससे बचना चाहिए। लेकिन अभी वह कोई उपाय सोचता कि mor daanav ने उसे आकाश में उछाल दिया। अरे रे ओह! Who who हा हा हा। कुछ क्षण वह अभिजीत नीचे गिरने लगा। अब जमीन पर गिरते ही मेरा प्राण निकल जाएँगे। ओह! अभिजीत एक वृक्ष पर गिरा तो mor daanav विचलित हो उठा। अरे वह मनुष्य कहाँ गया? जमीन पर गिरने की आवाज भी नहीं आई, लेकिन वह जाएगा कहाँ? मैं अभी धरन धारण शक्ति से उसका पता करता हूँ। और तभी mor daanav ने अपनी धारण शक्ति से उसका पता लगा लिया। किसी वृक्ष की ओर से उसकी गंध आ रही है, अवश्य ही वह किसी वृक्ष पर छिपा है। कुछ क्षणों में mor daanav उस वृक्ष को नीचे पहुँच गया जिस वृक्ष पर अभिजीत छिपा बैठा था। ओह, यह तो यहाँ भी आ गया। हा हा हा, तुम इस वृक्ष पर छुपकर मेरे हाथों से नहीं बच सकते। हु हा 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 हा। mor daanav ने अपनी चोंच खोलकर उस वृक्ष को हिलाना शुरू कर दिया। अभिजीत अपने को वृक्ष पर स्थिर नहीं रख सका और वृक्ष से कूद पड़ा। नीचे कूदते ही अभिजीत mor daanav के कंधे पर प्रहार करने लगा। आह, खचाक खचाक। mor daanav ने अभिजीत को पकड़ने के लिए अपने हाथ ऊपर किए, तभी उसने हाथों पर प्रहार किया। ओह खचाक। हाथों के पंजे कटते ही अभिजीत ने mor daanav की चोंच पर प्रहार किया। ओह, और कुछ ही देर में उसकी चोंच काटकर नीचे गिर गई पड़ी। ओह हा हा। चोंच कटते ही अभिजीत ने उसकी गर्दन पर प्रहार किया। खचाक खचाक, और फिर उसकी गर्दन भी धड़ से अलग हो गई। अगले क्षण mor daanav का निर्जीव शरीर जमीन पर पड़ा था और अभिजीत नागों के कुलगुरु नागांजलि की कंदराओं की ओर लौट रहा था। मुझे शीघ्र ही कुलगुरु के पास पहुंचकर mor daanav की मृत्यु का समाचार देना चाहिए। लेकिन जब वह कुलगुरु की कंदराओं के समीप पहुँचा तो आश्चर्यचकित रह गया। वहाँ पर नागराज विषधर, चंद्रिका और बहुत से नाग स्त्रियाँ पुरुष पहले ही पहुँच चुके थे। नागराज, राजकुमार आ रहा है। वह अवश्य ही mor daanav को मारने में सफल हुआ है, तभी तो वह जीवित लौट रहा है। आपका वचन सत्य है कुलगुरु। और जब पास आकर अभिजीत ने mor daanav की मृत्यु का समाचार सुनाया तो सब खुशी से नाचने गाने लगे। ओह, mor daanav मारा गया, हे हे हो हो, mor daanav मारा गया। कुलगुरु, अब आप मुझे नाग योनि में परिवर्तित करने में पल भर का भी विलंब ना करें। नहीं वत्स, अब विलंब नहीं होगा। लेकिन लेकिन क्या कुलगुरु?
वस्त अभी नागराज विषधर से कुछ पूछना है। विषधर, तुम्हें अभिजीत से चंद्रिका का विवाह स्वीकार अस्वीकार तो नहीं है? नहीं कुलगुरु, लेकिन इनके नाग योनि में परिवर्तित हुए बिना यह कैसे संभव होगा? नागराज, हम अभिजीत को नाग योनि में परिवर्तित करते हैं, लेकिन हम सोच रहे हैं। आप क्या सोच रहे हैं कुलगुरु? हम सोच रहे हैं विषधर, विवाह के बाद कन्या अपने पति के घर जाती है, यह सृष्टि का नियम है, इसीलिए उचित रहेगा कि चंद्रिका को मनुष्य योनि में परिवर्तित कर दिया जाए। आपने बहुत अच्छा सोचा है कुलगुरु, मुझे यह स्वीकार है। चंद्रिका ने अपनी मंत्र शक्ति कुलगुरु ने अपनी मंत्र शक्ति से चंद्रिका को मनुष्य योनि में परिवर्तित कर दिया। कुलगुरु से आशीर्वाद प्राप्त कर नागराज सबके साथ नागलोक की ओर चल दिए। नागलोक में अभिजीत और चंद्रिका का विवाह बहुत धूमधाम से हुआ। अभिजीत चंद्रिका के साथ नागलोक में सुखी से रह रहा था कि एक दिन अभिजीत, तुम नागलोक में ऐस ऐस से रह रहे हो और मैं यहाँ कारागार में सड़ रहा हूँ। बेटे, क्या तुम मुझे भूल गए? अपने पिता की स्मृति में खोया अभिजीत को यह भी पता नहीं चला कि कब चंद्रिका उसके सामने आकर खड़ी हो गई है। नहीं नहीं पिताजी, मैं आपको भूला नहीं हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं आ। अभिजीत, क्या हो गया है तुम्हें? तुम कहाँ जा रहे हो? कुछ नहीं चंद्रिका, मैं अपने पिताजी के ख्याल में खो गया था। आओ मेरे पास बैठ जाओ। चंद्रिका उसके पास ही बैठ गई। तो चंद्रिका, मैंने तुम्हें बताया था कि मा, मालविका ने हमारे राज्य पर अधिकार करके मेरे पिता को बंदी बना रखा है। हमें शीघ्र उन्हें मुक्त कराना है। हाँ अभिजीत, यह तुम मेरे पिताजी से क्यों नहीं कहते? हाँ, आज ही मैं उनसे बात करूँगा। उसी दिन अभिजीत ने महाराज विषधर के पास जाकर कहा, महाराज, मैं शीघ्र ही पृथ्वी लोक में जाकर अपने पिता को मालविका की कैद से मुक्त कराना चाहता हूँ, लेकिन आपकी नाग सेना के बिना मैं इस कार्य में सफल नहीं हो सकता। हम आज ही अपने सेनापति को बुलाकर नाग सैनिकों को आक्रमण के लिए प्रस्थान करने का आदेश दे देते हैं। अभिजीत, तुम स्वयं हमारे साथ चलोगे। अगले दिन नागों की भारी सेना के साथ अभिजीत ने प्रस्थान किया। अंबिकापुर में राजा कुमारी मालविका ने अपनी सेना के साथ बहुत कड़ा मुकाबला किया, लेकिन नागों की सेना के सामने शीघ्र ही उस उससे पराजय का मुँह देखना पड़ा। मालविका, आज तुम्हें पराजित होना ही पड़ेगा। अब मैं तुम्हें बंदी बनाकर रखूँगा। अभिजीत, हम भले ही हार जाएँ, लेकिन हमें गर्व है कि हमने तुमसे अपने अपमान का बदला लिया है। और तभी अभिजीत का एक तीव्र प्रहार ने मलविका की तलवार उसके हाथों से छूट छूट गई। नाग सैनिकों, बंदी बना लो इसे। ओह, मलविका को बंदी बनाते ही उसके सैनिकों ने पराजय स्वीकार कर ली। राजकुमार अभिजीत की जय हो।
अभिजीत ने अपने पिता अंबिका दत्त को कारागार से मुक्त कराकर राजगद्दी पर बैठाया दी, बिठाया। मालविका को बंदी के रूप में दरबार में लाया गया। मालविका, हम चाहें तो तुम्हें प्राण दंड भी दे सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। तुम हाँ तुमने हमारे राज्य पर आक्रमण करके हमें बंदी बनाकर कोई अपराध नहीं किया। तुम्हारी जगह कोई भी होता तो ऐसा ही करता। इसीलिए हम तुम्हें ऐसा दंड देंगे जिसे तुम आजीवन मुक्त नहीं होगी। मालविका, हम अभिजीत से तुम्हारा विवाह करेंगे। हमें आशा है कि तुम उसे अस्वीकार नहीं करोगी। आप ऐसा न्याय करेंगे, मैं तो यह सोच भी नहीं सकती थी। मुझे स्वीकार है, लेकिन चंद्रिका के को स्वीकार ना हो तो मैं अस्वीकार, मैं भी अस्वीकार, मैं भी स्वीकार ना कर पाऊँगी। तभी राजा अंबिका दत्त ने चंद्रिका से कहा, बेटी चंद्रिका, क्या तुम्हें अभिजीत के मल, मालविका का विवाह स्वीकार है? मुझे कोई आपत्ति नहीं पिताजी, मैं तो मालविका को अपनी बहन की तरह स्नेह से रखूँगी। और यह कहते हुए चंद्रिका मालविका के पास जाकर खड़ी हो गई और फिर बहुत धूमधाम से मालविका का विवाह अभिजीत से संपन्न हुआ। कुछ दिनों के बाद अंबिका दत्त ने अभिजीत को राजगद्दी पर बिठा दिया। समाप्त। चलिए दोस्तों, ऐसे ही अच्छे अच्छे कहानियों को सुनने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हमारे नए नए अपडेट आप तक तुरंत पहुंच सके। चलिए फिर मिलते हैं किसी अच्छे से कॉमिक्स के अच्छे से भाग में, तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।